Hello everyone and once again welcome to Facebook Ads course. Myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर video में हम लोग देखने वाले हैं जो हमारा Facebook Ads Manager का नया वाला वर्जन है उसको थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे हम लोग। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो मेरी लैपटॉप स्क्रीन है यहाँ पर हम लोगों ने एक Business Manager को ओपन करके रखा हुआ है, यानी कि बिजनेस एड अकाउंट्स हमारे सामने है यहाँ पर। और जैसे ही आप अपने Business Manager में आते हो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। फाइन, जैसे कि हम लोगों को पता है कि Business Manager के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं। Business Manager के अंदर हमारे पास यूजर्स होते हैं, राइट, अलग-अलग यूजर्स होते हैं। Business Manager के अंदर अलग-अलग हमारे जो एड से रिलेटेड एसेट्स हैं वो होते हैं, जैसे कि हमारे एड अकाउंट्स होते हैं, हमारे पेजेस होते हैं। इन सारी चीज़ों को हम लोग अपने Business Manager के अंदर रखते हैं। फाइन, तो मैं एक Business Manager के अंदर हूँ। अभी इस पर्टिकुलर video में हम लोग इंटरफेस को थोड़ा सा क्लियरली समझने वाले हैं, वो ध्यान से आपको समझना है क्योंकि इंटरफेस में बड़े सारे चेंजेस हुए हैं। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि फर्दर भी चेंजेस हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि बस यही इंटरफेस रहेगा, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। ऐसे ऑडियंसेस को टारगेटिंग नाम ये दे सकते हैं, एड अकाउंट सेटिंग्स को ये केवल सेटिंग्स लिख सकते हैं। तो थोड़ा सा लॉजिकल हमें रहना है कि जहां जहां पर हमें चेंजेस जो है हो भी सकते हैं, फ्यूचर में भी हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं कोई भी चीज़ यहाँ पर बड़ी बहुत ज़्यादा कांस्टेंट रहेगी या लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए कांस्टेंट रहेगी। तो एक इस पॉइंट को भी हमें कंसीडर करके रखना है। आगे बढ़ते हैं। तो गाइस, जैसे मैंने आपको बताया कि एक हमारा Business Manager है, तो अगर हमें Business Manager की सेटिंग्स को एक्सेस करना है तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे लास्ट में, ठीक है, सबसे लेफ्ट कॉर्नर में अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको एक गियर आइकॉन दिख रहा है। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने बिजनेस से रिलेटेड सारी सेटिंग्स आ जाएंगी। इस पर्टिकुलर Business Manager से रिलेटेड सारी सेटिंग्स आ जाएंगी। गाइस, हम लोग जो अपने एड्स रन करते हैं वो कहाँ से करते हैं? वो एड्स अकाउंट के अंदर से करते हैं। फाइन, तो हमें एड्स रन करने के लिए हमें दो चीजों की जरूरत पड़ती है। एक होता है हमारा एड्स अकाउंट, राइट, एक एड्स अकाउंट की हमें जरूरत पड़ेगी। सेकंड, हमारे पास एक फेसबुक पेज होना चाहिए। विदाउट फेसबुक पेज हम एड्स नहीं रन कर सकते, विदाउट एड्स अकाउंट भी हम एड्स नहीं रन कर सकते। तो अगर हम लोग Business Manager की सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो यूजर्स को हम लोग यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, कि किन किन यूजर्स के पास इस पर्टिकुलर Business Manager के अंदर अवेलेबल जो अलग-अलग एसेट्स है उनका किस टाइप से उनके पास एक्सेस है, किस टाइप से उनका कंट्रोल है। जैसे मैंने बताया कि इस पर्टिकुलर video में मैं बात करने वाला हूं आपसे इसके इंटरफेस के बारे में। फाइन, यहाँ पर हम अकाउंट्स की बात करेंगे, pages, ad accounts, business assets, groups, apps, Instagram account जो आपके कनेक्टेड है, ये सारी चीजें। यहाँ पर हमारे डेटा सोर्सेज होते हैं जहाँ पर हम लोग बात करते हैं पिक्सल्स वगैरह की, पिक्सल्स होते हैं। अगर हम शॉपिंग कैंपेन्स वगैरह रन करते हैं, अगर हम ई कॉमर्स रिलेटेड कैंपेन्स रन करते हैं, वहाँ पर हमें कैटलॉग्स की जरूरत पड़ती है। यहाँ पर हमारे सामने कैटलॉग्स हैं। Then we have brand safety वाला एक ऑप्शन है हमें यहाँ पर, ठीक है, रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड हमारे पास ऑप्शन है, इंटीग्रेशंस, ठीक है, लीड एक्सेस वगैरह के लेकर हमें सीएमएस इंटीग्रेट करना है उसका ऑप्शन है, पेमेंट मेथड्स। तो ये सारे जो भी ऑप्शंस आप देख रहे हो, these are for this particular business manager. हम अब सीधे चलेंगे यहाँ से एड्स अकाउंट के अंदर। फाइन, तो गाइस मैं पीछे भी आ सकता हूँ एक स्टेप अगर आप यहाँ पर बैक करेंगे, फाइन। तो जो Business Manager का अभी आपने इंटरफेस देखा था, जहाँ पर हम लोग सेटिंग्स नहीं देख रहे थे, तो वहाँ पर आप पहुँच जाएंगे और वहाँ से भी आप जो है किसी न किसी एक ऐड अकाउंट को एक्सेस कर सकते हैं, या आप सिंपली यहाँ अकाउंट्स में जा सकते हैं और ऐड अकाउंट्स में जा सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग ऐड अकाउंट्स आपको दिख रहे हैं, फाइन, अलग-अलग आपको ऐड अकाउंट्स दिख रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे अगर मैं इस पर्टिकुलर ऐड अकाउंट को एक्सेस करना चाह रहा हूँ तो मैं इसको क्लिक करूंगा और इसको ओपन इन Ads Manager कर दूंगा और फिर यहाँ से फर्दर जो है हम लोग एड्स रन कर सकते हैं, फाइन। तो यहाँ पर भी आप देखोगे तो बड़े सारे आपको इंटरफेस में चेंजेस देखने को मिलेंगे। मैं मेजर मेजर चीज़ें आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि सारी चीज़ों को आप कहाँ से एक्सेस करते हो, फाइन। तो गाइस जो भी आप कैंपेन्स वगैरह रन करोगे वो गाइस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। जो भी आप कैंपेन्स रन करोगे, अगर आपको नए कैंपेन्स क्रिएट करने हैं, जो कि मैं आगे आने वाले वीडियोस में भी आपको बताऊंगा कि यहाँ पर आप नए कैंपेन्स किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, किस टाइप से आप जो आपके कैंपेन का ऑब्जेक्टिव है उसको सेलेक्ट कर सकते हो, फिर फर्दर आगे मूव कर सकते हो, वो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखेंगे। पहले इस टाइप का इंटरफेस नहीं दिखता था, ठीक है, थोड़े बहुत इंटरफेस में चेंजेस हुए हैं, लुक एंड फील में चेंजेस हुए हैं, बहुत ज़्यादा ऑप्शंस में या जो लॉजिक होते हैं उनमें चेंजेस नहीं हुए हैं, राइट। तो गाइज यहाँ पर जो सेटिंग्स है, यानी कि इस अकाउंट से रिलेटेड, ऐड अकाउंट से रिलेटेड जो आप सेटिंग्स देखोगे उसके लिए गाइज आपको यहाँ पर बिजनेस टूल्स में जाना पड़ेगा, फाइन। ये हमारा Ads Manager है जहाँ पर हम लोग अभी हैं, ठीक है। ये हमारा इवेंट्स मैनेजर है गाइस। इवेंट्स मैनेजर के अंदर हमारे पास पिक्सल्स वगैरह होते हैं जिनको हम लोग अपनी वेबसाइट के ऊपर इंटीग्रेट करते हैं और फिर जो हमारी वेबसाइट की इंफॉर्मेशन है या हमारी वेबसाइट से यूजर किस टाइप से इंटरेक्ट कर रहा है, हमारी वेबसाइट किस टाइप से आ, जो है यूजर बिहेवियर को ट्रैक कर पा रही है, वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो सारी इन्फॉर्मेशन हमें पिक्सल्स के थ्रू मिलती है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास ऑडियंसेस का सेक्शन है, यहाँ से हम ऑडियंसेस क्रिएट कर सकते हैं, राइट। क्योंकि गाइस जब कभी भी हम एड्स रन करते हैं, एड्स किनको दिखता है, ऑडियंसेस को दिखता है। तो गाइस यहाँ से हम लोग ऑडियंसेस क्रिएट कर सकते हैं। अब चाहे वो हमारी जनरल ऑडियंस हो जिसको हम लोग सेव्ड ऑडियंस बोलते हैं, यानी कि जो फेसबुक की ऑडियंस है, हम जो हमारे पिक्सल्स ने जो हमारी इंफॉर्मेशन कैप्चर करी हुई उससे रिलेटेड भी हम लोग ऑडियंस क्रिएट कर सकते हैं, उसकी हेल्प से भी हम लोग ऑडियंसेस क्रिएट कर सकते हैं, फाइन। यहाँ पर बिलिंग वगैरह के ऑप्शन है, ब्रांड सेफ्टी वगैरह, जो अभी हम लोगों ने बिजनेस से रिलेटेड ऑप्शंस देखे थे। बट गाइस ज़्यादातर जो आपका काम है वो ऑडियंसेस और इवेंट्स मैनेजर के अराउंड ही होता है, फाइन। आप इसको एक्सपैंड भी कर सकते हैं, इस मेनू के अगर आप एक्सपैंड करना चाहें तो आप एक्सपैंड भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं Ads Manager, यहाँ पर हम लोग अभी हैं, ऑडियंसेस हैं, देन ऑटोमेटेड रूल्स हैं, जहाँ पर हम लोग कुछ आ, जो है ऑटोमेटेड रूल सेट करते हैं जो कि हमारे कैंपेन्स को स्टार्ट कर सकते हैं, हमारे कैंपेन्स को पॉज कर सकते हैं, हमारी बिडिंग को चेंज कर सकते हैं, बड़े सारे रूल्स होते हैं, fine. Then we have ads reporting option, analytics. Analytics भी अभी नोटिफिकेशन आ चुका है कि फेसबुक का जो एनालिटिक्स है वो कुछ टाइम के बाद फेसबुक अपने एनालिटिक्स ऑप्शन को भी जो है वो रिमूव कर रहा है या क्लोज कर रहा है। तो गाइज जैसे गूगल एनालिटिक्स होता है वैसे ही फेसबुक एनालिटिक्स भी है, क्योंकि पिक्सल जब हम अपनी वेबसाइट के ऊपर इंटीग्रेट कर देते हैं तो वो पिक्सल जो भी हमारी वेबसाइट से इन्फॉर्मेशन मिल रही होती है उस इन्फॉर्मेशन को वो कैप्चर करता है और उसको इस एनालिटिक्स टूल में हमें दिखाता है। बट फेसबुक ये एनालिटिक्स टूल भी जो है अब डिसकंटिन्यू करने वाला है, मे बी जुलाई तक या जून तक ये डिसकंटिन्यू हो जाए। फिर यहाँ पर एट्रीब्यूशन, ऑडियंसेस की इनसाइट्स और भी एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड, ट्रैफिक के एनालिसिस से रिलेटेड बड़े सारे ऑप्शन है। कॉमर्स मैनेजर है अगर हमारे पास तो उसके थ्रू हम लोग जो हमारे ई कॉमर्स रिलेटेड कैंपेन्स होते हैं या ई कॉमर्स रिलेटेड जो हमारी सेल्स होती हैं, अप्रोच होती है, उनको हम लोग कॉमर्स मैनेजर के थ्रू जो है वो रन करते हैं। फाइन। तो गाइस जैसे मैंने आपको बताया कि इंटरफेस में चेंजेस ज़रूर हुए हैं। अकाउंट का जो कंप्लीट ओवरव्यू है वो आपको यहाँ पर दिखता है, एक ओवरव्यू टाइप का, राइट। और यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे हम लोग अभी जो कैंपेन्स वाले सेक्शन पे थे, आप देख सकते हो ये कैंपेन वाला सेक्शन है। सो गाइस ज़्यादातर सेटिंग्स हमें कहाँ पर मिलती हैं, वो ज़्यादातर सेटिंग्स आप देख सकते हो हमें यहाँ पर दिखाई देती है। अगर हम नया कैंपेन क्रिएट करने जा रहे हैं, फाइन, तो अगर आप ओल्ड वर्जन को देखते होगे तो नए कैंपेन में भी बड़े सारे चेंजेस जो हैं हुए हैं जब हम नया कैंपेन क्रिएट करने जाते हैं। फाइन, तो लेट्स से कि अगर हमें ट्रैफिक कैंपेन क्रिएट करना है, फाइन, ट्रैफिक कैंपेन क्या होता है, मतलब हम उन लोगों को अपना ऐड दिखाना चाहते हैं। Now we are doing a setting, हम फेसबुक में इस टाइप की सेटिंग कर रहे हैं कि हम उन लोगों को अपना ऐड दिखाना चाहते हैं जिनके चांसेस ज़्यादा हो कि वो हमारे ऐड के ऊपर क्लिक करें और हमारे लैंडिंग पेज के ऊपर या हमारी वेबसाइट के ऊपर आए। मतलब हमारे ऐड दिखाने के अलग-अलग पर्पस हो सकते हैं। कई बार हम केवल ये चाहते हैं कि हमारी अवेयरनेस हो, केवल हमारी ब्रांड अवेयरनेस हो, ठीक है, हमारे जो है बिजनेस उसके बारे में लोग जाने, उसके लिए हमारे पास यहाँ पर देख सकते हो आप ब्रांड अवेयरनेस और रीच जैसे ऑप्शन है, हम इनको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हमारे पास ऑलरेडी कोई वेबसाइट है और हम चाहते हैं कि लोग उस वेबसाइट तक जाएं, देन हम यहाँ पर ट्रैफिक कैंपेन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि जो भी हम पोस्ट जो है वो दिखा रहे हैं लोगों को, उसके नीचे इंगेजमेंट आए, जो भी हम ऐड दिखा रहे हैं, क्योंकि जब आप फेसबुक के ऊपर एड्स रन करेंगे तो आप एक पोस्ट बनाएंगे, उसके साथ कुछ कंटेंट होगा, ठीक है, कुछ कॉल टू एक्शन के बटन्स होंगे, तो आप चाहते हो कि उस पोस्ट के ऊपर लोग इंगेज करें, उसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, तो हम इंगेजमेंट से रिलेटेड कैंपेन्स रन कर सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी कोई ऐप है और उसके जो ऐप इंस्टॉल्स हैं वो इंक्रीज हो, तो हम app install related campaigns run कर सकते हैं। अगर हमारे पास वीडियो ऐड है तो हम वीडियो व्यूज जो है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से एड्स रन कर सकते हैं। वी हैव डिफरेंट ऑप्शंस. ये ऑप्शंस हमारे पुराने वाले Ads Manager में भी थे। तो गाइस Ads Manager में बहुत ज़्यादा कुछ अप्रोचेस नहीं चेंज हुई हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा अप्रोच नहीं चेंज हुई, बट इंटरफेस चेंज हुआ है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइस अगर हम लोग यहाँ पर लेट से मैं ट्रैफिक के ऊपर आ जाऊँ और यहाँ पर हम लोग कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें, यहाँ हमें ऑप्शन में मिल रहा है, ठीक है, कि जो हमारा कैंपेन का नेम है वो हम किस टाइप से रखना चाहते हैं। फाइन, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैं न्यू कैंपेन अगर ट्रैफिक का बनाना चाहूँ और यहाँ पर मैं नाम रखना चाहूँ इसका डेमो न्यू कैंपेन, वैसे हमें इस टाइप से नाम रखने चाहिए जिनको हम आसानी से याद रख सकें, ठीक है। तो यहाँ पर हम न्यू कैंपेन का नाम रख सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर कैंपेन की डिटेल्स हैं, ऑप्शन बेस्ड है, कैंपेन का ऑब्जेक्टिव क्या है, और इसके साथ हमें कुछ और ऑप्शंस यहाँ पर मिलते हैं। अगर हमें स्पेंडिंग लिमिट, हम कितना खर्च करना चाहते हैं, वो अगर हमें यहाँ पर एंटर करनी होगी तो उसका भी ऑप्शन है।
ए बी टेस्ट का भी ऑप्शन हमें यहीं पर मिलता है, ठीक है। कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन मतलब सी बी ओ, अगर इस टेक्निक को हम यूज़ करना चाहते हैं या इस मेथड को यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमारे पास वो भी ऑप्शन है, फाइन। उसके बाद गाइज हम लोग नेक्स्ट कर लेंगे। तो पिछले इंटरफेस में अगर आप देखते होंगे तो आपको लेफ्ट में, बिल्कुल यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको दिखाई देता था, ठीक है, ये जो तीनों लेवल्स होते हैं हमारे Facebook Ads Manager के, यानी कि कैंपेन लेवल, उसके बाद एड सेट लेवल और उसके बाद एड लेवल। बट गाइज यहाँ पर आप क्या देख रहे हो कि नए वाले Ads Manager के अंदर आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पर हमारे तीनों लेवल्स आप देख सकते हो, यहीं पर आपको इन तीनों लेवल्स का एक्सेस दिख रहा है। तो यहाँ से आप मल्टीपल जो है कैंपेन्स क्रिएट कर सकते हैं। एक कैंपेन के अंदर आप मल्टीपल एड सेट्स क्रिएट कर सकते हैं और एक एड सेट के अंदर आप मल्टीपल एड्स क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ राइट हैंड साइड में आप देखोगे कि जो आपको कुछ प्रोजेक्शन दिख रहा है कि जो भी आपने टारगेटिंग सेट करी, जिन लोगों को आप ऐड दिखाना चाहते हैं, जितना भी आपने डेली बजट रखा हुआ है, जो भी आप बिडिंग स्ट्रैटेजी सेलेक्ट कर रहे हैं, मतलब whatever settings you are doing, उसके बेसिस पे जो ये फेसबुक का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम है, ये अगर कुछ प्रिडिक्शंस कर पा रहा है कि आपको कितने रिजल्ट्स दे पाएगा, आपकी रीच कितनी होगी, तो वो सारी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पर राइट हैंड साइड में इस ऑडियंस डेफिनेशन वाले सेक्शन में दिखाई दे। जैसे कि यहाँ पर कुछ रैंडम सेटिंग्स हैं, उनके बेसिस पे हमें बता रहा है कि लिंक क्लिक्स आपको कितने मिल सकते हैं और ये सारी चीज़ें कितनी मिल सकती हैं। कुछ और चेंजेस हुए हैं, ठीक है, जो बेसिकली अगर आप इवेंट्स मैनेजर वगैरह के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे मैं अगर इवेंट्स मैनेजर के ऊपर जाता हूँ, यहाँ पर भी आपको बड़े सारे जो हैं वो चेंजेस देखने को मिलेंगे। इंटरफेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बड़े सारे चेंजेस यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा पिक्सल किसी भी वेबसाइट के ऊपर लगा हुआ है, वो पिक्सल किन किन चीज़ों को यहाँ पर रिकॉर्ड कर रहा है, वो सारी चीज़ें आप देख सकते हो कि वो पिक्सल किन किन चीज़ों को रिकॉर्ड कर रहा है, राइट गाइस। तो इस टाइप से एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया, ठीक है। और जैसा मैंने आपको बताया कि आपकी जो ज़्यादातर सेटिंग्स हैं वो यहाँ पर, यहाँ पर वो आपकी सारी की सारी सेटिंग्स हैं। आपको ये मेक श्योर करना है बार बार कि आप सही वाले ऐड अकाउंट के ऊपर आप हो या नहीं हो, राइट। तो इस पर्टिकुलर video में इतना ही। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि इंटरफेस जो चेंज हुआ है या जो एक नया इंटरफेस है वो किस टाइप से है, ज़्यादातर सेटिंग्स कहाँ पर हैं। और साथ ही साथ ये इंटरफेस भी हम ये नहीं कह सकते कि ये वाला जो आप इंटरफेस देख रहे हो ये बिल्कुल जो है कांस्टेंट इंटरफेस, अब इसके बाद चेंजेस नहीं होंगे। बिल्कुल चेंजेस हो सकते हैं, नई नई चीज़ें आती रहती हैं, बट एक जो बेसिक लॉजिक है कि कैंपेन क्रिएशन है वो होता ही होता है, ठीक है। कैंपेन क्रिएशन के अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, वो होते ही होते हैं, ये सारी चीज़ें नहीं बदलती हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, टिल then good bye.